नमस्ते सर, नमस्ते, नमस्कार सर, मेरा नाम चंदर शेखर है, बिल्डर हूँ, बीच रोड पर मेरी ये कंस्ट्रक्शन चालू है, वहां के लोकल गुंडों ने उसे रुखवादियो अपनी कंप्लेण लिखे है, मैं आक्शन लूँगा, ठीक है सर, बांड़ा के खिलाट कंप्लेण , कोई भी कुछ भी कंप्लेण करेगा तो तुम आक्शन लोगे, मेश्टर चंद्रạnhoncesekhar सर , कंप्लेण लिखने क लिए खाली में पेपर काफी नहीं है, कोट में जाकर गवाश ही देनी पड़ती है उसके लिए जीगरा है क्या मैं गवाई दूंगा सर्थ सूँ वाच्छे यही देखना था अब देखना कैसे भोड़ता हूं पांडा का भांडा बांडा बीच रोड का जो काम है उसे बंद करवाकर बिल्लर को धंकी देकर पचास लाक रुपे मांग रहे किया है यह सब मम्मी क्या तुमारी सुंदर बैटी सुबह मंदिर गई थी जिहां सर चंद्रशेकर जी की बैटीको कुछ नहीं होना चाहिए वह बहुत सुंदर है यहां अपनी पर गई होगी तुझे उससे क्या सर उससे कई मेरी बैटी को कुछ ना करें प्लीज पांडा ये बिल्डर बहुत समझदार है, सारी बात समझ गया है, लेकिन क्या है, आज कल लोहे सिमेंट का भाव बहुत बढ़ गया है, इसके लिए ये पचास लाख नहीं दे सकता, 30-40 लाख में मांडवली करो, बात खतम, पोलिस का थोड़ा मान रखो, ओके, थेंक्यू, मैटर सुल्जा दिये राजा, 40 लाख बांड़ा को देना और 5 लाख मुझे, केस, अच्छा हुआ मेरे पास आगए, शाम तक पैसे यहाँ पहुचा देना, मैं दे दूँगा, सार, चंद्रशेखर जी, मैं अक्षन लेने के लिए तयार हूँ, क्या आप कंप्लीन्ट लिखने के लिए तयार हैं, पैसा मेरी बेटी से ज़्यादा मायने नहीं रखता है, सार, पांडा, तुमने जितने मांगे थेलिया है, जाद, टाणी, अरगजा, पांडा, उमने जितने पैसे मांगे माने देती है, मेरी बेटी को छोड़ दो, अब, टाणी, ये सब पुलिस स्टेशन जाने से पहले सोचना चाहिए था, तुमने, मेरी बेटी को छोड़ो, अब, चाले दाणी, कान है बेटो, जुर्म करने वाले और जुर्म सहने वाले के बीच में हमेशा एक ही कवच होता, और वो है पुलिस, खाकी मैं खड़े, इस शेर पर भरोसा कीजिए और अपनी कंप्लेंड लिखिये सब, खाकी मैं खाकी मैं पुलिस, कि मैं परोगीफिए तेम लिखिये सब तेमी तेमीजिए आपीए, पार भाले में खाईाउब में खिलिस, कि कि अज़े, जिए भी खाइए, बामें परोगीजिए, और वादाए, सेंवेए, और लिए विए प्सके अाइए! झाप झाज़ और दो ढुआ है व्हा अ पुछ कि असले कि अगे हैं लगा वहां वुछ कि अजया पुछ कि अव्हां वो अ आ जा गड़ अ कर दो कर दो काड़ी चिलानी नहीं आती जियर ओफिसर्स शहर में दिन प्रति दिन किड्नैपिंग और लूट मार के केस बढ़ते ही जा रहे हैं तो इन केसिस को सुल्जाने के लिए मैंने एक स्पेशल ओफिसर को अपॉइंट किया है वो कान है साथ आविजा राजा चाल भाग भागा तो मेरा एंकाउंटर हो जाएगा और अगर नई भागा तो तुझे क्या ढोकला भापड़ा खिलाएगा उसने एक बार नक्की कर लिया तो टिकट कट गया समझ लें अज़ कर दो कि अज़ हुआंटर है सर एक साथ में दो चीज नहीं चलाते हैं सिगरट जब तक चालू है गोली नहीं चलाएंगे अब ज्यादा मत सोच चल भाग भाग इंस्पेक्टर विजय को भागते होए क्रिमिनल्स का शिकार करना पसंद है लोगों के नाम के बाद उनका स्वन नहीं आता है मेरे नाम के आगे पीछे एंकाउंटर आता है फेर से सपने में एंकाउंटर किया बेटा अल्रेडी आठ बच चुके हैं अगर लेट हुआ ना तो वो सीनिय तीरा ही एंकाउंटर कर देगा ये वर्दी पहनना बहुत गर्व की बाद है वेटा ये तेरी जिम्मेदारी है कि इस वर्दी की इज़त हमेशा बनी रहे हम ऐसा कुछ मत करना जिससे इसकी शान गटे येस मॉम् सार इदर आये सार यहां पर सब लोग आ चुके हैं सार यहां पर सब लोग आ चुके हैं सार अम्रुत मुहरत शुरू हो गया है शुरू किया जाए हम में सबसे तेज सबसे चालाग हम सभी में सबसे वफादार अकेले तुम ही बोलोगे क्या जो लिखा है समझ में नहीं आया या हैंड राइटिंग अच्छी नहीं लगी बिना कोई कुंडली देखे सिर्फ मेरी हिम्मत देखकर पंडित ने कहा था मैं पुलिस वाला बनूंगा तुम लोग मेरा गुस्सा देखना चाते हो तू देखे देखे शपत देखे ते हैं चैहिं तुझे समझ में आया ने बखुड़ा समझ में आ गया सार बोल क्या समझ में आया स्कूल की तरह अब पुलीस टेशन में प्रेयर होगी इसने मेरी बेज्जती की के तारीब सरे के सबीसाब आव गया सब्स्राइब जाव इंचारज और वो तेरी ये इंग्लिज कब से सीग गया क्या मुला इसने कुछ खास नहीं सर पूछ रहे हैं कि इस पुलिस टेशन का इंचार्ज कौन है मैं हूं य हूं शर रह रहे हैं मम्मी जोगरी गई आपकी सर सर आए टेक नो रिष्वत सर वन वाइप सर तो स्मॉल स्मॉल चिल्टरन सर घर चलाने के लिए करना पड़ता है सर what is he saying? so actually what he is saying is compared to last month our crime rate has dropped by 13% and we have installed CCTV cameras around the station to monitor from here good job thank you sir अगर तुम्हें नहीं आती तो इससे बाद में सीख लेना और अगर नहीं सीख पाए तो हिंदी में बात करना क्या पिटा yes sir शपत लेके 10 मिनट भी नहीं हुए अब तक और इसने मेरी साइड काट ली अगर इसकी स्पीड पे ब्रेक नहीं लगाया तो मेरी जिनकी बिना सुखे पापड जैसी हो जाएगी इसको व्रेक क्या लगाओगे sir ये कोई रोड पे चलतीवी कार या बस नहीं है ये तो पूरी की पूरी मिसाइल है क्या प्रेक करके लिए प्रेक कर लाएगे स्थीज़ जैसे कर दो भाएगे ये जाएगे लूखे ये लूखे इसको अबड़क तूरी बीवर्ट ये जो झाल ये जाएगे ये जाएगे सब्सक्राइब करें कर दो दो रहाए झाऊ है कर दो तो प्र दो प्राइब कर दो कि अटे है प्योंडडर कि अढ़र कि एे उटोगर अइडिक एटव एा है बांशी है वा ओने तो एग उड़िया जढ़क्ट अढ़र जब है अजड़र को लो दूडर को लूडर फटे है अजड़र ऍूरर है अजडर कोने रह अबे देख के रहा है, चल लीगल तेरे को बोलना हो जड़ फोड़ छोड़ तो, खंदा सब चल नेकाल को है में तुझा रहे क्या भाई सबको एक ही बार मारा और मेरे को दस दस बार मारा तुमने वोटिया यार समझाए जो एक-दो मार कर छोड़ दूंगा पुलीस का कियो कले नाम से नाम की बॉल रहां जोड़रा हूँ है बढ़क मत आपके नाम से इसने अलाके मिक्राप क्यों है पावर ऑपको भाई पावरन आपको उसको दिखानी होगी जाँ मेरे को फसा कर खुद भाग गया आज मेरा लड़ने का मून नहीं है इसलिए तेरे को मैंने माप किया नहीं बेटा अगर फिर किया अगर तुने मेरे को एक बार और मारा तो देख लेना मैं क्या करूंगा बताना क्या करेगा मैं रोदूंगा सर मैं तुम ही बोलो ना इसको अगर किसी लड़की को आँख उठा कर भी देखा ना थैंक यू वो तो ठीक है लेकिन इतनी रात को आपके लिए यहां क्या कर रही है मैं किसी से मिलने के लिए घर छोड़कर भाग रही हूं ओ लव स्टोरी है अब वो इस वक्त गीता बस्टॉप पे मेरा इंतजार कर रहा होगा आएए मैं आपको ड्रॉप कर देता हूं श्री राम ने तो यही जगा बताए थी श्री राम का तो पता नहीं लेकिन बारिश आ गई चलिए अब हर के रहे हैं नहीं कुछ नहीं कोई बात नहीं बता दीजे मैं बुरा नहीं मानूंगी तुम आधी रात को उससे मिलने निकली हो वो तुमें भगा कर कहीं ले जाएगा हस रहूं क्योंकि प्यार भी आर समझ में नहीं आता इसमें ना समझ आने वाली तो कोई बात नहीं है प्यार इस बारिश की तरह है हमें कभी भी किसी भी वक्त प्यार हो सकता है जैसे ये बारिश भी कभी भी किसी भी वक्त हो जाती है इतना ही सिंपल है सुना था लोग प् तो वो प्यार ही कहता अगर प्यार में पागल पनना हूं तो हम ताज महल को भी बिल्डिंग समझ कर भूल जाएंगे उसे प्यार के निशानी समझ कर कभी आद नहीं रखेंगे क्या तुम्हें कभी किसी से प्यार हुआ प्यार तो हुआ है लेकिन मुझे नहीं लगता उसमें तुम पहले मुझे अपनी कहानी सुनाओं उसमें पागलपन था या नहीं ये बाद में मैं तय करूंगी ये बस कुछ दिन पहले की बात तुम मुझे यहां क्यों लाया है बेटा आज पहली सालरी मिली है मा तुम्हें कुछ लेकर देना चाहता है ये लीजे पार्किंग का टिकेट अभी इसकी क्या जरूरत है अब नहीं तो फिर कब मा आप बस अंदर चलिए मा के लिले को अच्छी से साड़ी दिखाया या ये साडी देखिए मैडम आप इसमें औपने बेटे की तरह सौलिट निएawan ये वाली नहीं कुछछ और दिखा ये कैसी है मैडम अचा ये देखिए ये बाली बहात अच्छी हैए और अरे वो सब आप छोड़िया ना इसे पैक कीजिए कितना हुआ नाइन थाउजन फाइवांड़र्ड सालरी मिलते ही मेरा बेटा मुझे यहां ले आया आप बहुत खुश खिस्मत है भगबान सब को ऐसा बेटा दे परस कहां छोड़ दिया एक बेटा अब ही तो पारकिंग लेते हो और निकाला था हलो आप मिस्टर विजय बोल रहे हैं येस आपका वॉलेट को गया है हाँ आपको कहें पर मिला किया अभी आप कहां पर है साथ इंडिया शॉपिंग मॉल के फर्स फ्लोर पर आपका वॉलेट मेरे पास है वही रुखिये मैं आपसे वही आकर मिलती हूँ ओके इंस्पेक्टर विजय आपका वॉलेट थांक्यू किसी को बताना मत यहीं के पुलीस वाले का वॉलेट एक लड़की ने ढून कर दिया सब हसेंगे यह कौन थी बेटा पता नहीं मा कितनी सुंदर है ना हां मा पता है ना तेरी शर्मा अंकल ने क्या किया था जा किया अपनी बेटी की शादी तुम से करवाने के बजाए किसी डॉक्टर से करवा दी अगर तुझे ऐसी कोई लड़की मिल जाए ना तो अब उन्हें अकल पूछे तो यह बहुत पसंद है अब बिल देकर आए मैं उसे ढूंड़ता हूं अब इस नंबर से लड़की ने फोन किया था ना मैं उस लड़की को नहीं जानता उसका फोन बंद पड़ गया था तो मैंने अपना फोन उसे दे दिया उसके बारे में कुछ बता चला यहां बैटे रहने से कुछ नहीं होगा सर जाके डूंड़ना पड़ेगा उसका नाम एड्रेस कुछ भी नहीं पता तो कहां डूंड़नेंगे उसे क्यो मेरा नाम और एड्रेस तो पता नहीं ता आपको फिर भी मुझे खोज के डूंड लिया ना वे सडक चाप चोर और ल अपने दोस्तों के साथ तो पिकनिक पर नहीं जा रहा है हम पुलीस है चुबेट टेररिस्ट को बिर्यानी खिला सकते हो मुझे गरीब को एक चाय नहीं पिला सकते है बखवास बंकर चाही तो है पिला दे बभूलल चाही देना तुम अभी दिया सर मेरे लिए ग्रीन टी चाही नहीं पिला ग्रीन टी चाहिए लिए अच्छी होती है सर लगता है अंदर माल चुपाया है वह कब बना सर मैंने कुछ ने क्या मैंने कुछ ने क्या उसे चोड़ दो अरे कुई पक्ड़ो इस चोड़ दो कहां भाते हो है एए सर सर मैं चोड़ नहीं हूं सर मेरी मा बहुत बीमार है दवाई खरी देग लिए पैसे नहीं है इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं बचा था सर तुमारी माँ हाँ मैडम मा की कसम यह लीजे जल्ती होगी मैडम सॉरी सर मा के लिए दवा ले लेना क्या कर रही है आप यह जूट बोल रहा हो लेकिन माँ का नाम लिया है छोड़ दो एसे थैंक्स में नमस्तर साथ यह मेरी मां की आखी निशानी है बहुत-बहुत शुक्रिया एक्सक्यूज मी यह बात सबको बताएगा जरूर कि पुलीस वाले गुम हुई चीजे ढूनते भ दिया कि बहुत शंटीव लगती है जिसकी बिचे सादी होगी ना सारी शाल्रीं चारेटी में दे देगी तुने कहा था ना बिना डूंडे नहीं मिलेगी तो बिना थुण्डे ही मिल गई गई तेरी यह पर्स वाली लड़की है तो उसके सामने शर्मानी के जगह हमारे साम गुमते गुमते आ रहे हो सर मेरा नाम कृष्णव है मेरी बेटी का नाम कावेरी है उसने मुझे 10.45 पर फोन किया था और उसने मुझे कुपाल नाम बस्टॉप से पिक अप करने के लिए कहा था जब मैं 11 बजे वहां पहुंचा तो वह वहां नहीं थी सर अब उसका फोन भी सके ऐसी बात नहीं है सर यह राजा अगर आप हम उसे ढूड़ने निकले भी न तो वह अपने लवर के साथ भाग चुकी होगी और मानलो उसको पकड़ भी लिया तो वो लोग बोलेंगे हम एक दूसरे से प्यार करते हैं तुम लोग हमको रोक नहीं सकते मैंने ऐसे बहुत स्विच ओफ हो चुका है मुझे डर है कि उसे कहीं कुछ हो ना गया फ्लीज तुरंत इसकी तहकिकात कीजिए यही आपकी कंप्लेंट है ना जी सर आप इस पर साइन कीजिए मैं एक्शन लोगा कौन सा एक्शन लेगा तू राजा जाकर तेरे ड्यूटी कर एक्शन लेना ह किसी के साथ भाग गई है तो हमारा बस एक घंटा बर्बाद होगा लेगन अगर कहीं किसी ने उसे किड्नाप किया हो तो उसकी पूरी सिंदगी बर्बाद हो जाएगी प्लीज कॉपरेट सर मुझे गोपाल राम बस्टॉप की कैमेरा फुटिज चाहिए जल्दी साथ आयготов hara सर वो रही मेरी बेटी ऑख सर भी को बचा लीजिए सर्प्लीज मेरी मेरी बेटी को बचा लीजिए है रिवाइन करो कार नमबर पर जूमकर न यह त्यार नम्मर है सर इसकी डीटेल्स आपको सिर्फ फ्रों से ही मिलेगी आउनलाइन नहीं पता चलेगा वहाँ पर किसी को ठीक से सिगनल क्यों नहीं मिल रहा है यह एरिया डॉक्यार्ड के पास है ना तो रात के दस बज़े के बाद सिगनल जाम हो जाते हैं इसलिए किसी को सिगनल नहीं मिल पा रहा है लेकिन यह आदमी लगातार फोन पर लगा हुआ है इसका मतलब इसके फोन में नेटवर्क आ रहा है यह पका बीएसनल का नेटवर्क है सर इस विजय सब इंस्पेक्टर गोपाल राम बस्टॉप पर एक आदमी लगातार दस चालिस से दस पचास तक फोन पर बात कर रहा था मुझ उसका नंबर चाहिए इस नंबर को मेरे डिवाइस से कनेक्क करोगे जर कल सीम यह आने वाले हैं जर पूरे शहर में नाका बंदी है शायद उसरी से बचने के लिए इन्होंने लंबा रूट लिया होगा इस इस नंबर को मेरे डिवाइस से कनेक्क करोगे जर इस नंबर ले करो इस नंबर ले करो आए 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 हें, लाइड अनगा वर का नहीं रहे दू? इंस्पेक्टर विचे कि आम का नहें कि ब długo कि युझे प्रुव रेट प्रुब कि युझे कि खिल बूद खराब करके रख दिया तोने तो तेरी तो बूद प्रच कर दिया तो अब आप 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 इसे नहीं सिंद्धिकी दी है इस मैं ड्यूटी सर आप घ्रण आप इसे नहीं सिंद्धिकी दी है सब्सक्राइब आप आप इसे नहीं सिंद्धिक करना आता है नहीं टेकनोलोजी की बात करता है इस उपरेशन को कितने अफिसर ने अंजाम दिया है श्री कृष्णा स्वयम मैदान में उतर जाए तो पांडवों की क्या जरूरत सोलो परफॉमांस ये बेवकूफ अपने आप पब्लिक सर्विस के लिए पबलिसिटी के लिए नहीं है कि आज के श्री कृष्ण मिस्तर हिमेश मेता छेजिंकिंग मिस्तर हिमेश मेता सबी न्यूजब आज कल बस आपके चर्चे तो बड़ा बरचे भाई पर कलेक्शन भीक है उसका क्या तिकर मत कीजिए शर किसमत का द कोई बात नहीं कुछ भी नहीं हुआ है तेरी बुद्धी घास चरने गई है क्या पीकर लड़की की स्कूटर को ठोक दिया तुने ने गलती हमारी थी अच्छा तो तुझे शरम नहीं आती इस लड़की ने स्कूटी गाड़ी को ठोक दी और तो चुप-चाप निकल रहा है अरे सर कोई नुकसान नहीं हुआ है छोड़िये ना इस बात का फैसला मैं करूंगा पहले मेरे सच स्टेशन चलो इसकी गाड़ी को ठोका है ना तुमने इन्होंने कंप्लेंट की क्या अकॉर्डिंग तो सेक्षिन वन सिक्षिन लोगे तो आपको दो साल की सजा हो सकती है और सेक्षिन वन नॉट एट की बार में तो पताई होगा अरे 108 तो एंब्यूलंस का नंबर है ने फिर यह सेक्षिन में कब से बदल गया वोली सर किस सेक्षिन की अंडर आप हमें स्टेशन ली जा रहे हैं मैं तो मजग कर रहा था और तुम ननी सी मासुम लड़की मेरी ब पास हो गई बराबर शरें और इसी खुशी में हमारे सिये साब आपको इनाम की तरुपे दोस तरुपे देए चुना लगा दिया इसने आज तक तो यही पता था की पैसे लेते कैसे हैं देते कैसे पता नहीं था इस लौड़की कोु को sum Avak सिखाना लब यू बखुड़ा सिखाना मैं तेरे साथ UH इसको छोड़ना मत पूरे देश को मता चले कि कैसे मैंने इसका बैंड बैंड बजाया यह सर इन सब सेक्शिंस की बारे में तुने भी यकीन कर लिया उसकी शकल देखती समझ गई थी कि वह पका गवार है इसलिए नकली सेक्शिंस बना दिये तो पागे ने सच में कर्यों पाले खाओव जुड़ती सेक्शिंस चरस reflective हेलो हाई हाई आप यहां कैसे वो लोग कहते हैं कॉफी अच्छी मिलती है अपकोस आप बैठे ना थांक यह कौन सी कॉफी लेंगे आप शायद लोगों ने यह नहीं बताया कि कौन सी कॉफी अच्छी है जी वो यहां की कैपचीनो विट एक्स्ट्र कॉफी शॉट बहुत अच्छी है ट्राइ करेंगे शाइब यह वही चेन वाला लड़का है थे इसक्यूज में यह आप अच्छी बागों एक्सक्यूज मी यह बिल किसने पे किया उस दिन आपने मेरे हेल्प की थी ना ये में तरह से ट्रीट है हुआ झाल वह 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 किसके ख्याल में खुया है बेटा उसी लड़की के बारे मैं सोच रहा हूँ शायद मुझे उससे प्यार हो गया मा तो जाकर डरेक्ली उसे आई लभी को नहीं किया देता अरे मा आई लव यो जा बेटा ओल दे बैस तो झाल मा झॉब यो मैं प्रह갈 आफैरल्वर्य यहार म रवर द्र psychological क्रॉप खुफ जो जाए हुए आपकी कैपचीनोत मैं सब्सक्चर आपकी कैपचीनोत माा इसका मतलब उसने आपको बता है नहीं उसकी शादी फिक्स हो गई है तो उसने जॉब छोड़ दिया एनिवेज मुझे दूसरे कस्टेमर्स भी अटेन करने हैं ओके बस फिर राज सुभई में वहां से अकिला निकल कर बाहर आ गया और शाम को जब ड्यूटी से वापस आ रहा था तो मुझे आप दिख गई बिलकुल सही कहा था आपने आपकी स्टोरी में पागलपन तो नहीं लेकिन दर्द जरूर है अम रहली सॉरी नहीं सॉरी की क्या बात है मैंने हमारी दोस्ती को प्यार समझ लिए पर उसके लिए वो बस दोस्ती ही थी वैसे प्यार करना बड़ी बात नहीं है किसी का प्यार मिलना बड़ी बात है मेरी किसमत में यह नहीं था अरे मेरी कहानी चोड़ो श्री राम को फोन करो अब तो बारिश भी रोग गई है आप ने जिस नमर पर कॉल किया है वो इसमद संबक शीत्री सी पहर है आउट उफ कवरेज एरिया बता रहा है अब तो अल्रेडी बारा बच चुके है अगर आपको परिशानी नहीं तो मेर आप अकेली रहते हैं नहीं मा के साथ रहता हूँ फिल्हाल वो आउट उफ टाउन है कला जाएंगे आपका अपना घर है नहीं किराय का गहर है यह मरी मा का कमरा है आप यहां आराम कीजिए लगता है आपकी मा आप सिर्फ प्यार करती है दो सिर्फ प्यार ही नहीं मुझ में जान बसी हंगी आउट उलखी बहुत देर ऊचुके आप आराम किजिए गुद्ण नाइट गुद मॉर्णंग attended कल के बारे में सोच रहा है क्या उसकी याद आ रही है ना प्यार में जो फेल होतने उनका मजा की उड़ाया जाता है अरे नहीं यार मेरा वो मतलब नहीं था अब इसमें मैं भी क्या कर सकता हूं अचानक पता चले जिससे प्यार है उसकी शादी हो रही है तो दिल तो तूटे नमस्ते सर, नमस्ते, नमस्कार सर, कहिए, मेरा नाम चंदर शेखर है, बिल्डर हूँ, बीच रोड पर मेरी एक कंस्ट्रक्शन चालू है, वहाँ के लोकल गुंडों ने उसे रुखवा दियो और अब पचास लाग की डिमांड कर रहे हैं, कौन है वो, पांडा, अपनी कंप कोई भी कुछ भी कंप्लेंट करेगा, तो तुम एक्शन लोगे, मिश्टर चंदर शेखर, कंप्लेंट लिखने के लिए खाली पेन पेपर काफी नहीं है, कोट में जाकर गवाही देनी पड़ती है, उसके लिए जीगरा है क्या, मैं गवाही दूंगा सर, सूँ वाच्छे यही देखना था, अब देखना, कैसे भोडता हूँ पांडा का भांडा, पांडा, बीच रोड का जो काम है, उसे बंद करवा कर, बिल्डर को धमकी देकर, पचास लाख रुपे मांग रहे हो, सरीफ लोगों को डरा धम कर रहे हो, यह क्या है, क्या है यह सब, मम्मी, क्या तुमारी सुंदर बेटी सुबे मंदिर गई थी, जी हाँ सर, चंद्रशेकर जी की बेटी को कुछ नहीं होना चाहिए, सर, वो बहुत सुंदर है, हाँ हाँ, अपनी मम्मी पर गई होगी, तुझे उससे क्या, सर, उससे कही मेरी बेटी को कुछ ना करे, प्लीज, पांडा, ये बिल्डर बहुत समझदार है, सारी बात समझ गया है, लेकिन क्या है, आज कल लोहे सिमेंट का भाव बहुत बढ़ गया है, इसके लिए ये पचास लाख नहीं दे सकता, इस तालिस लाख में महांडवली करो, बात खतम, पोलिस का थोड़ा मान रखो, ओके, थैंक्यू, मैटर सुलजा दिये, राजा, चालिस लाख बांडा को देना, और पांच लाख मुझे, केस, अच्छा हुआ मेरे पास आगए, शाम तक पैसे यहां पहुचा देना, मैं दे दूँँगा, सर, चंद्रशेखर जी, मैं अक्शन लेने के लिए तयार, क्या आप कंप्लीन्ट लिखने के लिए तयार हैं, पैसा मेरी बेटी से ज़्यादा मायने नहीं रखता है, सर, पंडा, पंडा, तुमने झतने म bidding थे लिए, boy, Daddy, पंडा, तुमने झतने पैसे म मांगे मने दिदी ज़्यादा, मेरी बेटी का हुझदवो, यह सब पुलिस टेशन जाने से पहले सोचन चाहिए था, मध वायरी तुमें ? मेरी बेटी का छोड़ो, मै चालने जाए, कान है बे तो जर्म करने वाले और जर्म सहने वाले के बीच में हमेशा एक ही कबच होता और वो है पुलीस खाकी मैं खड़े इस शेर पर भरोसा कीजिये और अपनी कंप्लेंड लिखिये सर्फ है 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 यह है है को बंगाक रिंगे हाँ कि अार यू। कि अर्ण में युट अर्ण में युट कि अर्ण में युट युट गलिपनर nella magguana बास就 है, जोसे है छुडν刘 हुए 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 भुस वा रुछ क्या बात है श्री राम के घर पर ताला लगा हुआ था आसपास की लोगों से पूछा पर उन्हें भी कुछ नहीं पता तुम दोनों का कोई कॉमन फ्रेंड नहीं है क्या वेनु नाम का एक फ्रेंड है वो पनर्रामा हिल्स में रहता है हाई हाई श्री राम का फोन नहीं लग राव कुछ पता है वो कहा है एक मिनिट उसने यह लेटर देने को बोला था हाई बेबी मैं तुम्हें अपनी दिल की बात मुह से नहीं कह सकता इसलिए लेटर लिख रहा हूँ तुमसे शादी करके मुझे खुशी ज़रूर मिलती लेकिन मैंने स्वाती से शादी करने का फैसला किया क्योंकि उसके परिवार ने मेरे आगे की पढ़ाई का खर्चा उठाने का फैसला किया है और तुम्हारी फैमली मुझे सपोर्ट नहीं करती मेरा फ्यूचर इंपॉर्टेंट है माफ कर देना क्या हुआ है वो मुझे नहीं पता सर उसने सिर्फ यह लेटर दिया था तू ऐसे नहीं बोलेगा चल किसे छोड़ दो विजे तुम मुझे किसी बस्टॉप या टाक्सी स्टैन तक छोड़ सकते हो पर तुम जाओगी कहां इंसान चाहे जो भी गलती करें फिर भी उसका परिवार हमेशा उसे अपनाने के लिए तैयार है ता है शयद कल रात तुम्हारा घर से भागने का फैसला गलत. वो धोके बास उम्हारे लायक ही नहीं था जो हमारी किसमत में लिखा होता है, वो आज नहीं तो कल खुद हमारे पास चल कर आये जाता है जानता हूं हमने अपना प्यार खुया है लेकिन प्यार करना नहीं है इजे अरे मा वापस आ गई यहां तुम वही रुको मैं आ रहा हूं अरे नहीं नहीं तू रुक मैं आ दी हो नहीं रुको मैं आता हूं सिर्वे गहरी चोटानी के वज़े से दिमाग के एक हिस्से में खुन जम गया है अगर हमने तुरंत आपरेशन नहीं किया तो पेशिंट कॉमा में जा सकता है और उसकी मौत भी हो सकती है प्लीज डॉक्टर ऐसा मत कहिए आप आपरेशन शुरू कीजिए ऑपरेशन के लिए आपके डिपार्टमेंट ने जो पांच लाग का इंश्रेंस दिया उसके अलावा पचास लाग का खर्चा और होगा पचास लाग रुपए दिखने में तो अमीर लगते हो पर रियक्शन मेडल क्लास जैसा है ऐसा यहां नहीं चलेगा पास में ही यह गवर्मेंट होस्पिटल है आप इने वहां ले जाएंगे मेरा कोई नहीं है मेरा भी इस होस्पिटल के लावा कोई नहीं है तेखे डोक्टर मैं सारे पैसे इंस्टॉल्मेंट में लॉट आ दूँगा अब आप ऑपरेशन मत रोकिए एमाई की स्कीम के लिए यह कोई बैंक नहीं है होस्पिटल है अपनी मा को ले जाएंगे मेरे हाथ में कुछ नहीं है मैं कुछ भी करके वो पैसे लोटा दूँगा प्लीज डॉक्टर प्लीज कितनी बार कहो तुमसे डॉक्टर पैसे कब तक जमा करने होंगे कल सुबह दस बजे तक दस बजे तक हम पैसे दे देंगे आप ओपरेशन की तैयारी कीजे तुम परिशानी में हो मैं भी परिशानी में हूँ और हम दोनों की परिशानियों का बस एक ही हल है लेकिन तुम्हें एक रिस्क लेना होगा मैं मा के लिए कोई भी रिस्क उठाने को तइयार हूँ बोलो क्या करना है मुझे किटनाप करना होगा किटनाप? मेरे मामा जी को फोन करो और उनसे कहो तुमने मुझे किटनाब किया है और उनसे 50 लाग की डिमान करो और अगर पुलिस को खबर की तो मुझे मारने की धमकी दे दो मेरे मामा जी तुम्हारी बताई हुई जगा पर आकर 50 लाग रुपए दे देंगे लेकिन क्या उनके पास इतने पैसे होंगे? तुम्हें पता भी है मैं कौन हूँ? इंडस्ट्रिलिस्ट महेंदर वर्मा की भान जी हूँ वो अपनी आधी जायदाद अल्रेडी मेरे नाम कर चुके है मैं बस पांत साल के थी जब मेरे माबा की एक आकसिडन में मौथ हो गई मामा जी ने ही मुझे पाल पोस्कर बढ़ा किया और वो मुझसे अपने सखे बेटे से भी जाधा प्यार करते है बगवान दो राउंड पास हो गए हैं एटेर राउंड और पास करवा दो पहली सेलरी आपकी दान पेटी में डाल दूँगा क्या बस फोन छोड़कर इंटर्वियू पर ध्यान दो इस कंपनी की डीटेल चेक कर रहा हूँ इस कंपनी की डीटेल उसमें चेक क्या करना है भाई बेस्ट के वाल इंकम की वज़े से नहीं होती कस्तमर्स भी बढ़ने चाहिए इस कंपनी का मुनाफ़ा तो हर साल बढ़ रहा है लेकिन कराहक कम होते जा रहे हैं अगर मुझे ये जॉब मिला तो मैं इसी इश्यू पर ध्यान दूँगा इसक्यूज मी लगता है बहुत ज्यादा अटेंशिन में हो ये कोई गवर्मेंट जॉब नहीं है जो इंटर्वी में पास हो गए तो मिल जाएगा ये कॉर्परेट जॉब है प्रोजेक्ट्स और टागेट्स के रूप में यहां हर रोज एक नया इंटर्वी होता है इंटर्वीव लेने वाले को हमें ये एहसास दिलाना होगा कि हमसे बेटर कोई नहीं है So be confident Guys, interview is over क्या कह रहा है? इंटर्वीव खत्म? कब और किस ने ली? यहीं और इसी वक्त है इस कमपनी के मैनेजिंग जारेक्टर मिस्टर विक्रमा दित्य और इसेलेक्टर केंडिडेट्स आर भारत और मान सर्व आपने हम में से सर्फ इन दोनों को ही सेलेक्टियू किया मुझे यह बात अच्छी लगी कि तुमने दूसरे केंडिडेट से डरे बिना उनकी मदद की तुम्हारा confidence मुझे पसंद आया थांकियू सर्फ इसने यह नहीं सोचा कि कंपनी से क्या देगी बल्कि इसने यह सोचा कि यह कंपनी को क्या दे सकता है तुम्हारा अच्छा लगा थैंकियो सर्फ मामा जी ने मेरी शादी कहीं और फिक्स करती थी लेकिन मैं तो श्री राम से प्यार करती थी ना इसलिए मैं अपनी घर से भागाई जब आधी कंपनी तुम्हारे नाम पर है तो श्री राम ने किसी और से शादी क्यों की उसका और मेरा अच्छानी तो अहल हो जाएगी लेकिन इससे तुम्हें क्या मिलेगा मैं कल ही घर से भागी थी ना अगर वापस चली गई तो वो जरूर समझ जाएंगे कि मैंने उसी के साथ भागने की कोशिश की होगी लेकिन बात नहीं बनी और मैं हमेश्या के लिए सब की नजरों में गिर जाओंगी लेकिन उन्हें ये पता चला कि मैं किड्नाप हो गई हूँ तो उन्हें सच्चाए की भनक तक नहीं लगीगी अब सिर्फ तुम्हारी फैसले पर तुम्हारी मा की जिंदगी और मेरी हिस्जत दोनों ठीके हुई है तुम मुझे क्या करना होगा बेटा तुम ठीक तो हो फिलाल तो वो ठीक है एए तुम कौन हो मेरा नाम जानकर क्या करेगा तुरी भान जी को मैंने किड्नाप किया है किड्नाप किया? तु चाता वो सही सलामत घर पहुँचे तो कल सुबह तक 50 लाग तयार रख तुने चाला की किया पुलीस को खबर की तो उसे मैं मार दूँगा प्लीज वेट वेट तुम्हें जो चाहिए मैं दूँगा उसे कुछ नहीं होना चाहिए डैड सुदर्शन वो मैं मैंने सब सुन लिया सर कोई भी आपकी जगा होता तो यही करता सुदर्शन मुझे एक नहीं कार नया सिम और एक मोबाइल अरेंज करके दो आप सब को नहीं है आप सब को नहीं है आप सब को नहीं है आप यहां क्यों आए हैं आपकी भांजी को किड्नाप किया गया है ऐसे इंफर्मिशन मिलें आपसे ज़रूरी है अगर हमने पुलिस को बताया तो वो समयुक्ता को मार देगा मेरे बताने से पहले क्या आपको पता था कि मैं पुलिस वाला हूँ अगर वो प्लान बना सकता है तो हम भी प्लान बना सकते हैं इस ब्रीफ केस के अंदर जीपियस सिस्टम लगा हुआ है कैश इसी के अंदर ले जाहिए हैं और उसके बारे में पता लगाने के लिए हम आप सभी के नंबर टैप करेंगे कैश रेडी है ना? हाँ हाँ, कैश रेडी है पताओ क्टर अपोचना है मेरा बेटा लेकर आएगा काली पैंट सफीज शट पहना कर नौ बजे सेंट्रल मॉल भेज़ो कारकाण, पीछे की तरफ खड़ी है साइब गड़ लाग को तेक केर सर गईस, सेंटरल मॉल मलेशयन शोपिंग मॉल पराओ मलेशयन शोपिंग मॉल थास भी बन्से सीधियों से फर्स फ्लोर पर वॉश्रूम में आ जाओ वॉश बेसिन के नीचे एक ब्राउन बैग पड़ा है ब्रीफ केस से कैश निकाल कर उस बैग में डाल दो अब ब्रीफ केस को वही भैंक दो फिर बैग लेकर सीधा चौते फ्लोर पर आ जाओ जीपियस वाला ब्रीफ केस मिसिंग है सर बोलो तुम्हारे पीछे बेबी लैंड शॉप है उसके अंदर जाओ अपने फोन को स्विच आफ करके वहां पर रखतो और वहां जो फोन है उसे उठा लो गाइस पुछ तो कर बढ़े वी अलर्ट उस टोपी को पहन कर लिफ्ट से ग्राउंड फ्लोर पर आ जा लिफ्ट से बाहर निकल दे एकजिट नमबर टू के सामने तुम्हें एक बिना नमबर प्लेट की सफेद गाड़ी दिखेगी उसकी टिक्की में पैसो वाला बाग रख दे ना मेरी कजन कहा है पहले जो कह रहा हूं वो करो गाइस अधे ते लिफ्ट से नीचे जा रहा है थर्ड फ्लोर अधे तेने ब्लेक क्या पैनी उसका पीछा करो कैफुली यस सर् एक जैसे कपड़ों में इतने सारे लोग कहां से आ गए मतलब यह उसी की कोई चाल है वो अकेला हम सब को फसा रहा है प्सक्ष्ट प्सकीतो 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 यह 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 डॉक्टर अपरेशन सक्सेस्ट थैंक्यू नहीं होती तो आज मैं थैंक्स तो मुझे कहना चाहिए तुमने सिर्फ अपनी मा के लिए नहीं बल्कि मेरे लिए भी इतना बड़ा कदर मुठाया सर्किटनैपर सम्युक्ता के नंबर से बार-बार फोन कर रहा था हम लोकेशन ट्रेस कर रहे हैं ओके सर् सर्फ हर बार उसने कॉल एक मिनिट के अंदर ही काड़ दिया इसलिए हम उसकी लोकेशन ट्रेस नहीं कर पाए है सर्फ सर्फ सीसी टीवी फुटेज में भी मॉल से कुछ पता नहीं चल पा रहा है सर्फ जिन लोगों ने ब्लैक और वाइट ड्रस पेने हुए थे वो सब लोगते उनकी बीटिंग सेम टाइम पर होती है कि नापस ने उसका फाइदा उठाया ओफिसर्स सर्फ पर उन पता लगा कि अज शेर में कहां कहां 50 लाख ट्रांजेक्शन हुआ है उससे सुराख मिलेगा जल्दी जा मूव यस सर्फ उसका पैसा लिए हुए दो घंटे हो लेकिन अभी तक लड़की का कोई आता पता नहीं आखिर उससे कब और कहां छोड़ेगा उसे सिल्वर बीच रोड पर वीता बस टॉप पर छोड़ दिया है बची सेफ है तुमने आज जो मेरे लिए किया है उसका कर्ज मैं कभी नहीं भुला सकता नहीं तुम्हें बाय कहकर मैं जिम्मेदारी को बुलाओंगा मैं तुमसे बादा करता हूं कि जल्दी सारे पैसे लोटा दूँगा कुछ लोग जिन पर हमें पूरा भरोसा होता है न वो विश्वास तोड़ कर चले जाते हैं तुमने तो अंजान होकर भी बस दो दिनों में मेरे लिए कितना कुछ किया तुम्हारी मा से मिलने मैं जल्दी आऊंगे वाधा करती हूं मामा जी आते ही होंगे तुम्हें जाना चाहिए झाहिए झाहिए oh my god hello, 108 प्र।र्ण नेखुए लिर व्रूब वीग कि सिस्टर मा की साधिया है कि मा तुझ डर क्या था तुझे कहा लगा था मैं तुझे छोड़कर इतनी चल्दी चली जाओंगे तुझे अकेला छोड़कर मैं कहा जाओंगी रेपकले अभी तो तेरी शादी करवानी है शेहर में किड्नापिंग की एक और घटना जाने माने इंडस्ट्रलिस्ट बहेंद्र वर्मा की भानजी किड्नाप हो गई है हमें मिली जानकारी के अनुसार किड्नापिंग ने उनसे 50 लाग रुपेओं की मांग की है किड्नापिंग की 50 लाग की मांग पूरी करने के बावजूद उन्होंने अब तक उनकी भानजी को नहीं छोड़ा है अभी अभी मिली जानकारी के मुताबिक कल सुबह ही उस किड्नापर ने वो पैसे किसी अस्पताल में जमा करवाए थे ये है किड्नाप की गई महिंद्र वर्मा की भांजी सम्युकता वर्मा की तस्वीर हाइट 511, रंग गोरा, सुत्रों से ये भी पता चला है कि वो शायद किसी कॉफी शॉप में काम किया करती थी हॉस्पिटल से मिली कैमरा फुटेज से अभी अभी ये पता चला है कि इस किड्नापिंग के पीछे इस पुलीस वाले का हाथ है इसका नाम विचे है और ये थ्री टाउन पुलीस स्टेशन में सब इंस्पेक्टर है पूरे डिपार्टमेंट में हल्चलसी मच गई है क्यूंकि किड्नापर एक पुलिस ऑफिसर है तेरा तो गेम खाते है क्यों है क्यों है तो देख मैं नहीं जानता तुम कौन है पर मैं तुझे ढूंड निकालूंग तू मुझसे नहीं बच सकता अवे हीरो मुझे पकड़ने की बाद तो तुम बाद में सोचना पहले अपने आपको बचा कर भागने की सोच शेर सिर्फ शिकार करना जानता है डर कर भागना नहीं सम्यूकता सेफ रहेगी तो तू भी सेफ रहेगा अगर उसे कुछ भी हुआ तो जिन्दगी का पहला इंकाउंटर तेरा ही करूँगा गड़ लाक सेम टु ये सम्यूकता वर्मात्वा आप तक कोई पता नहीं चल पाया है ये केस और भी वादर की हो गया है क्योंकि इस केस में पुलीस वाले का हाथ है सर किटने पर एक पुलीसमेने क्या ये सच है हमसे पहले तो आपको पता चल गया है अगर पुलिस वाले ही ये सब करेंगे तो जन्ता सुरक्षत कैसे महसूस करेगी किटनापर पुलिस वाला और उसे पकड़ने वाली भी पुलिस ही होगी रिपोर्टर नहीं हमारी मदद कर सकते तो कीजिए बिनावज़े पब्लिक में डर और अफ़ा फैलानी की ज़रूरत नहीं है सर जब उसने आदे गंटे में किटनेपर को पकड़ लिया तो मुझे लगा लड़का टेलेंटेड है एक्सपीरियंस ने ये पता नहीं था यार सर ये किटनेपर को कितने साल की सज़ा मिलती है छे साल तो कम से कम और जिसने पूरी प्लानिंग की उसकी कम से कम बारा साल अच्छा बारा साल मतलब कॉंग्रेचुलेशन सर आपका रिटार्मेंट फंक्शन जेल में ही होगा ये क्या बकवास कर रहा है तू बैट जाईए तेंक यू सर किटनेपर के बारे में आप क्या जानते है या आप मुझसे नहीं इन से पूछिए सर ये और वो एक दूसरे के बहुत करीब ओ बहुत करीब थे ओ हम एक ही डिपार्टमेंट में मिलकर काम करते थे बस इतने ही करीब थे तो किटनेपर के बारे में आपको तो पता हो गए कहा था ना आपका रिटार्मेंट फंक्शन जेल नहीं होगा मैं आपसे पूछ रहा हूँ सर हमने उस पचास लाख रुपे के जरीए उससे पढ़ा पचास लाख रुपिया सर इसमें मेरा कोई लिना देना नहीं है हलो क्या सोच रहे हैं यूज देखे सर इतनी अमीर लड़की आखिर कॉफी सोप में काम क्यूं कर रही थी वाट कॉफी सोप में काम क्यूं कर रही थी इसमें नया सिमकाड है सर ज़रूत पढ़ने पर आपको फोन करूंगा होस्पिटल में 50 लाक रुपे खर चुके हैं स्पेशल ओफिसर ने आपको उसके जरी पकड़ा है डिपाट्मेंट से आपको सस्पेंट कर दिया गया है अरिस्ट वरन भी निकाला है आपके खिलाफ जिस डिपाट्मेंट को आप इतना प्यार करते हो वो आज आपको इदोशी समझ रहा है सर ये सब हो क्या रहा है ये साजश है जब दुश्मन में सामने से वार करने की हिम्मत ना हो तो वो ये हथियार अपनाता है लेकिन आपका दुश्मन कौन हो सकता है सर इमांदार इंसान की परचाई भी उसकी दुश्मन होती है दुश्मन किसी भी रूप में आपकी जिन्दगी में आ सकता है मेरी जिन्दगी में वो उस लड़की के रूप में आया थांक यू सो मच उस लड़की ने आपके साथ ऐसा क्यों किया पता नहीं पर उस लड़की के जरीए किसी ने मुझे इस जाल में भसाया है मेरा उसे बचाना सच था पर उसका श्रीराम के लिए वहां आना जूट था मैंने उसे गुंडों से बचाया ये सच है लेकिन ये बात कि वो महिंद्र वर्मा की भांजी है बिल्कुल जूट किड्नापिं का प्लान मेरा था ये सच है लेकिन सम्युकता को मैंने किड्नाप किया ये जूट है अब सम्युकता का किड्नापर मुझे इसमें फसा रहा है ये यह वाइजक का डॉन जोती है वाइजक का जोती उसे पकड़ दे ही पता चल जाएगा कि वो लड़की कौन थी उस लड़की को मुझसे मिलाने के लिए इतना बड़ा ड्रामा किया मतलब जोती के आदमी उस ड्रामा का एक हिस्सा थे क्या सर आप चुप क्यों हैं मेरी समयुक्ता के बिना में मर जाओंगा काफी बात हैं सामने आईए जिनका जवाब हमें चाहिए तब ही पुलिस डेपार्टमेंट कुछ कर पाएगा आपकी भाणजी और इस कंपनी की M.D. समयुक्ता काफी शॉप पर काम क्यों कर रही थी बेटी समयुक्ता तुम्हारा कोर्स खत्म हो चुका है मैं कंपनी तुम दुनों को सौप चुका हूँ तो क्या सोचा है कब जोइन करोगी कंपनी जोइन करने से पहले मैं नीचे के लेवल से काम करना शुरू करना चाहते हूं नीचे के लेवल पर मतलब मतलब शुरू में मुझे सब से छोड़े लेवल पर काम करना है तुम ही ये सब काम करने के क्या जरूरत है बेटा जरूरत के लिए नहीं मामी अनुभाव के लिए मेहनत की कद्र जानना चाहती हूं मैं यह क्या बोल रही है तू तो कुछ बोले से मां हम विरासत के बारे में सोच रहे हैं लेकिन यह शक्सियत के बारे में सोच रही है सम्युक्ता कौन है और कितने बड़े घर से आती है यह बात सिर्फ आप लोग जानते हैं लेकिन किड्नैपर को भी इस बात का पता लग गया और उसने सीधे आपको फोन किया कि बीच में कोई कड़ी छूट रही है कि कहीं और कोई खिचड़ी पक रही है जिसके बारे में अभी हम नहीं जानते हैं कि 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 डोल किसने बन करवाया बैइ कि अब को शाइटाइम पर आया तू भाइ तेरा इंजार कर रहा थे एना महीना इसा कब बोला आप इससे क्यों डर्योंग यह आज आपके एरिया में इसका घूसा नहीं खाया ना तूने अब तक बेटा इस बार या हमारा घूसा खाएगा वारे लाका है नसर गुमा कि देख हमारा एक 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 आदमी तयार है पालो तो भाई इसी अभी ठोक दे को अब दोरे लगा तो इसे मारने के लिए हमारी आद्मी तड़ाप रहों गए लेकिन इसने तो हमारी अरिया में हमारी ही पजा दी मेरी फाइली शादी है सर फ्लीज मेरे को छोड़ दो सौर किसी साधिया करने करते उस दिन जिस लड़की के पीछे भाग रहे थे वह कौन थी लड़की ते रहा तर उसने बोला था कि हमें पचास अजर दी कि अगर आप उसको पकड़ने का नाटिक करें क्या पचास हजा हो लेकिन तुम तुम दोनों का कोई कॉमन फ्रेंड नहीं है क्या वीनू नाम का एक फ्रेंड है वो पैनोरामा हिल्स में रहता है अब कि अब यह लोगे बिर्यानी अरे एसी रूम में बैठकर मजे से खाता था उसकी वज़े से रोड़ पर खाना पड़ रहा है वह तरी है हम सब एक्दम सावधान है सर जैसे उसको देखेंगे तुरंट पकड़ लेंगे सर आसर अरे उस गधेड़ी की वज़े से मुझे सब लोग विजय जैसे दिखने लगे हैं सर यह तो मुझे भी विजय लग रहा है सर अले टाइम पास मन कर और जल्दी से उसे पकड़ जल्दी चला और जल्दी और जल्दी और जल्दी सर यह तो वह है सर स्पेशल ऑफिसर को फोन करूं क्या नाई शिकार मैंने किया तो उसे खाऊंगा भी मैं ही हलो एंटीवी तुमारे लिए सेंसेशनल ब्रेकिंग न्यूज केड़ने पर विजय को अरेस्ट कर लिया है एक हफ्ते से हम लोग बाहर थे आज यह सुबह हम आए आपको कोई गलत फहमी हुई है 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 जब बोला तो हाथ उपर करने का बकुड़ा इतना भी नहीं मालूब प्रेकिंग प्रेकिंग अजब तेस्ट कर दो नहीं मालूब प्रेकिंग अराए प्रेकिंग प्रेकिंग भ्रेकिंग सर प्लीज मुझे छोड दिजे मैंने किड़्णापिंग नहीं की अगर तुझे छोड़ दिया तो तुझे चाला किसे भागने की पबलिसिटी मिल जाएगी और अगर पकड़ के रखा तो पकड़ने की पबलिसिटी मुझे मिलेगी प्लीज सर मेरा यकीन मानिये तेरी कोई कहान ही नहीं चलेगी बकुड़ा मेरे साब मैंने कुछ नहीं सुनना सर एक मिनिट सर देखो मैं तुमारी बातों में नहीं आने वाला अपने हथियार फैंक दो अरे तुम लोगों को कोई गेम सो का क्वेस्चन पूछा जो इतना सोच रहे हो ओडर दिया है तो हथियार फेको मैं आपकी गन में बुलट डालना तो भूली गया सर मम्मी जिंगी में पहली बार तुने कोई ढंका काम किया है अब ही सुनले बकुड़ा भगवान भी तुझे नहीं बचा सकता बगवान की ज़रूरत नहीं है सर आप खुद ही लॉक ओपन करेंगे मैं पर कैसे ऐसे अरे खुड़ा अरे परी गयो खुड़ा तो नहीं जान बची है आपके आपने एक जल्दी अदो सामने से अखो आपने कहा कोई शेशनल न्यूस है वीजय को पकड़ते हुए बूरी तरह गायल उन्हें सान्तों ना देने पहुंचे कमिस्णर बहुदूरी पर साबा सीदी सीम ने पर आप तो सही सलामत हैं सर्थ देखो कितनी जोर से लगी है ब्रेकिंग यूज किड्नेपर को भगाने में मदद की सियाई हिमेश मेता ने ये किड्नेपर के साथ मिले हुए है इन्होंने अपना इमान पेच दिया है आगे की ब्रेकिंग यूज देखने के लिए बने रही आपकी फिर्टी चैनल एंटीवी पर इसे कहते है ब्रेकिंग यूज मम्मी नमस्ते सर हम हलो सर जिस प्राइवेट नमबर से आज सुभा आपको फोन आया था वो अजय भूपती है जिसे अपने फामाउस पर पकड़ा था वो दो दिन पहले ही बेल पर छूटा है सर फिलहाल उस नमबर की लोकेशन संद्रे कॉल्फ को उर्ज बता रही है क्यारे जेल में होनी की बजा तो यहां पुलिस नमबर तक पकड़ा नहीं हां मैं उन में से नहीं जो पकड़े जाने के डर से भागते हैं पुलीस वाला हूं जिससे क्रिमिनल्स भागते हैं क्यां पुलिस नहीं है तुझे तो सी दिन खतम कर देना चाहिए था, बोल ये सब तुने किसके कहने पर किया है बोल, बताओ, सम्युक्ता को कहां रखा है, किड्नैप तो ने क्यार मज़ से पुछता है मैंने किड्नैप किया है, न्यूस पर आते ही तुने मुझे फोन किया था ना हाँ, मैं कॉफी शॉप में तुझे बदला लेने आया था और तभी मैंने ब्रेकिंग निउस देखी फिर मैंने सोचा कि तुझे तो पुलिसी मार डालीगी तो फिर मैं क्यू मारूँ मेरा इस किड्नैपने से कोई लेना देना नहीं सिल्वर बीच रोड के किनार एक लड़की की डेड बॉड़ी मिली है ये वही रोड जिसके गीतापन स्टॉप पर किड्नैपने सम्युकता वर्मा को छोड़ने का वादा किया था अब सवाल ये उट रहे हैं कि क्या ये शव सम्युकता वर्मा का ही है या नहीं सर्व क्या पोजिशन है बॉड़ी कुछ तिर पहले ही निकाली गई है सर्व आइडेंटिफिकेशन अभी बागी है ओफिसर ये बॉड़ी मेरी सम्युकता की नहीं हो सकती है आप होसला रखिए और बॉड़ी को आइडेंटिफाई कीजिए प्लीज सर्व प्लीज सर्व ये ये सम्युकता नहीं है कुछ लोग जिन पर हमें पूरा भरोसा होता है वे विश्वास तोर के चले जाते हैं तुमने तो अंजान होकर बस दो दिनों में मेरे लिए कितना कुछ किया मुझे समझ नहीं आ रहा है कि हमारी क्या गलती है जिन पर जितने पैसे मागए थे हमने उसे दीए फिर भी उसने सम्युकता को नहीं छोड़ा हमें हमारी सम्युकता साही सलामत वापस चाहिए उसकी कोई भी खबर देने वाले को हम दस करोड रुपए देंगे और विजय यह आफर तुम्हारे लिए भी है और तुम पर कोई केस भी नहीं होगा इस माइप्रॉमस इस लड़की की पूरी डीटेल्स चाहिए मुझे ओके सब्सक्राइब रेड़काइब गाई अब राइट नाव ए रुको मैं तुमसे कह रहा हूँ विजय रुक जाव विजय विजय रुक जाओ विजय रुक जाओ किसा हुआँ रुको जए दोड़के वादेव कि ए कर दोड़के लुको रुको कुम पर्फश नियुुक बस्टर थे मैं जय आए अरो जय को बढ़?! यह सब क्या हो रहा है विचे यह पुलीस का चक्कर किड्नापिंग सम्युक्ता तो तुमसे प्यार करती थी पर तुमने उसे किड्नाप क्यों किया सम्युक्ता मुझसे प्यार करती है पर तुमने कहा उसकी शादी तय हो गई यह इसलिए वो चली गई तुम सम्युक्ता से प्यार करते हो यह सावित करने के लिए मैं जूट बोला था तुमने जूट बोला मैं तो खुद नहीं जानती थी कि वो कौन है हम तो बस साथ में रहत तुम्हारी माँ आप कैसी है सॉरी मैडम मैंने उस दिन जूट बोला था पर उस जूट ने मुझे अज एक अच्छा इंसान बना दिया आपने जो मुझे पैसे दिये थे उससे मैंने खुब दारूपी मैडम तभी मुझे विजय सर मिले और उन्होंने मुसे कहा कि कभी भी मा मा का नाम लेकर जूट मत बोलना और यह दुकान खुरवा दी मा जरह यहां ना मैंने आपसे कहा था यह वही मैडम है नमस्ते मैडम सिर्फ आपकी और ऐसा ही साहब की वज़ा से मेरा बेटा आज इमानदारी की जिंदगी जी पा रहा है थैंक यू तुम्हारा हेलमेट शॉपल आइडिया अच्छा था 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 पहले कभी नहीं खाया क्या इसे आसे आराम से पकड़ो और अपना मूँ खोलो जब मैं बच्पन में खाना नहीं खाती थी ना तो पापा भी मुझे ऐसे ही खिलाते थे उस वक्त लगता था कि मैं कोई राजकुमारी हूं कॉंग्राट्स किस लिए आज फिर से राजकुमारी जैसा मैं सूस हुआ होगा लीजिये माजी थैंक्स हां कॉफी तो बहुत अची है तुमने बनाई यहां कॉफी इंसान नहीं बनाते माजी मशीन में बनती है पता है मैं तो मजाग कर रही थी तुम्हारा नाम क्या है बिटा सम्युक्ता सम्युक्ता सक्सेना सम्युक्ता बहुत अच्छा नाम है लेकिन साने मच्छा नहीं है उसे माँ जी सरनेम बला कैसे बदल सकते हैं मेरे पेटे से शादी करेगी तो सरनेम बदल चाहेगा नहां अब कि वीजे के बारे में तेरा क्या खयाल है अच्छा फ्रेंड है मुझे तो उससे कुछ ज्यादा ही लग रहा है उसने तो उस चोड तक को बदल दिआ थाकि तुम्हारी की हुई मदद बेकार ना हो तुम्हारे लिए वो सब कुछ किया जो तुम्हार western करें तो इससे प्यार कहते हैं तुझे भी अगर वह पसंद है तो किस चीज का इंतिजार कर रही तुम विजय को गलत समझ रही हो, उसने कभी भी मुझसे ऐसा कुछ नहीं कहा अब तक मुझसे विरा फोन नमबर तक नहीं मांगा ठीक है विजय तुछ से प्यार करता है या सिर्फ फ्रेंट है ये बात मैं कल साबित कर दूंगी हर दिन की तरह उसके आने का टाइम हो गया है तो बिल्कुल भी उसके सामने मत आना है ओके लिए सिर्फ वहां किया है तुछ हाई वह कहा है उसकी शादे फिक्स हो गई तो जॉब छोड़कर चली गई जब किसी फ्रेंट की शादे फिक्स होती है तो उसके सारे दोस्त खोश होते हैं दुखी वही होता है जो प्यार करता है अब ये बात तुझे सोचनी है बीजे तेरा फ्रेंट है या फिर प्यार रात को जब मैं हॉस्टल पहुँची तो सम्युक्ता रूम में नहीं थी फिर मैंने उसे कॉल किया वैश्णवी कल मामी का बर्थडे है ना तुम्हें किफ खरीदने मैं सीमर सेंट्रल मॉल आ गई हूँ ओ मुझे तीन चार दिन के लिए घर वापस जाना है मैंने सुच्छा तू मुझे बस्टॉप तक ड्रॉप कर देगी मुझे आदा घंटा लगेगा नहीं चलेगा मेरी बस चूट जाएगी हैपी जर्नी मेरी उससे आखरी बार तब ही आने के बाद ट्राय किया पर उसे बात ही नहीं हो पाई हार न्यूस चानल में बस उसी की ख़बर थी उसने सबको अपना नाम सम्युकता वल्मा के बचाए सम्युकता सक्सेना बता अच्छा सम्युकता गिफ्ट लेने के लिए कौन से मॉल में गाई थी आप सीमर सेंट्रल सर कंट्रोल हुम उपर है सर चला सर ये लास्ट वैड़ी के फुटिज है सर वो तीसरा कैमेरा ज़रा फ्रीज करने इस लड़की को फॉलोग आए इस लड़की को फॉलोग है कार के नंबर पर जूम करना थोड़ा और जूम करना मुझे इस कार ओनर के सारे डीटिल्स जल्दी से मेसेज करतो ओके सर किद्नैपर विजय की मा से पुलिस ने हॉस्पिटल में पूछ ताज की आइस यू में जो पेशेंट है अभी उसकी हालत कैसी है सर देगे पेशेंट का ओपरेशन का लिए हो चुका है और अब वो पहले से काफी बेतर है हम सिर्फ अपनी ड्यूटी कर रहे है आपको क्या लगता है कि आपके बेटे का इसमें कोई हाथ है मेरा बेटा किद्नापर नहीं है पुलिस ओफिसर है मेरी फिक्रत बिलकुल मत करना डॉक्टर ने कहा है कि मैं ठीक हूँ तु जहां कहीं भी है मुझे सरूर देख रहा होगा जब भी किसीने कंप्रेंट लिखवाई है तुन्हें हमेशे एक्शन लिया है पर आज अलजाम तुछ पर लगा है तुझे कुछ भी करके अपने आपको निर्देश साबित करना होगा तुझे मेरी परवरिश की कसम और मुझे पूरा यकीन है कि तुछ ये सब कर लेगा एरा अशिरवात तेरे साथ है ओनर के डीटेल्स मिल गए अर्विन विला प्लॉट नमबर मानिक वान रिशी कॉंड़ा लेट्स गो ये लिजे सर्व ये लिजे सर्व ये लिजे लगता है कि उस लड़की का परन ऐसा हिसाब ने किया होगा अरे मा उन्होंने मुझे से चोर को एक इंसान बना दिया वह एसा नहीं कर सकते हो ये जो फोटो में इसे कहीं देखा है नहीं देखा सर्व रियान से देखो सही में नहीं देखा सर्व पुलीस है गाड़ी कुपार विचे वह अमारी तरफ ही आ रहे है सर्व देखें वो कितना पर पाइट लेगे बाग रहे है राकाह कुछ वालकामाल कुछ वालकामाल कर दो कर दो कि तुछाथ स्टोर्रोम है इसकी फोटो यार क्या तुमें से जानते हो कल राप इसकी गाड़ी का अक्सिडेंट वा था मैंने इसकी फोटो यार क्या तुमें अबिलन्स बुलाकर इसे हॉस्पिटल भेजा था फिर इसके फोन पर किसी का कॉल आ रहा था जब मैंने वापस कॉल करने की कोशिश की तो नहीं कर पाया क्योंकि इसका फोन लॉक था कहीं इसके घर वाले इसे वापस फोन ना करें इसलिए इसका फोन मैंने अपने पास रख ये फोन नंबर तो ए तो ने कल कितनी बार फोन किया मैंने तुझे जब सम्युकता और लावन्या को मारने को कहा था तो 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 ने सिर्फ लावन्या को क्यो मारा अब बोलता क्यों ने कुछ तुने अभी तक सम्युकता को नहीं मारा है ना क्योंकि अगर मार दिया होता तो प्लान के मुताबिक आजलावन्या के बजाए उसकी बाड़ी मिली चाही थी अच्छा मैं समझ गया है बोल कितने पैसे चाहिए तुझे मैं अभी ट्रांसफर करता हूँ पर उसे अभी के अभी खत्म कर रहे हैं गुड लग मिस्टर विक्रमादेद्या कौन है बतु जो खेल तुने शुरू किया है उसे खत्म करने वाला विनर हूँ मैं क्या खेल खेला है खिलाडी तो बहुत सारे थे पर उन सब के पीछे दिमाग सिर्फ तेरा सुपरब तेरे बाप ने आधी जायदाद जब सम्युक्ता के नाम पर कर दी तब तुने सोचा कि उसे अपने रास्ते से हटा ना होगा तुझे पता चला कि सम्युक्ता मुझसे प्यार करती है तो मुझे मोहरा बना कर तुने उसे मारने का प्लान बना है सम्युक्ता के कतल का शक तुछ पर ना है, इसलिए तुने किड्नैपिंग का प्लान बना है इसे किड्नैप करके अपने पास रखना है और जब मैं कहूं इसे मार कर, इसकी लाश को मेरी बताई हुई जगे पर ठेंगे ला है CMR Central Mall की पारकिंग में तुने सम्युक्ता को किड्नैप करवाया और वही थी असली किड्नैपिंग लेकिन उसके साथ ही तुने नकली किड्नैपिंग प्लान करवाया और तु चाहता था उसमें मैं भज जाऊं इसलिए सम्युक्ता को किड्नाप करवा कर तुने लावण्या को मेरे पास भीजा तुम्हें पता भी है मैं कौन हूँ इंडस्ट्रिलिस्ट महेंद्र वर्मा की भाण जी हूँ तेरी नकली किड्नापिंग को अंजाम तक पहुचाने के लिए जरूरी था कि मुझे पैसो की जरूरत हो तुने मेरी मा का अक्सिडेंट करवा है फिर जब मैंने तेरे बाप को पैसो के लिए फोन किया तो तुने खुद ही पुलीस को इंफॉर्म किया और इस किड्नापिंग के जाल में पुलीस भी आ गए पिर तुने पुलीस के सामने सारी किड्नापिंग के किस्से को असली बना डा रहा सम्युक्ता के लिए 50 लाग तो क्या हम 50 करोड भी दे सकते हैं पैसे लेकर मैंने तेरे बाप को फोन किया कि मैंने लावन्या को बस्टॉप पर छोड़ा है तो यह तो सब ऐसे पता हैं जैसे सब तेरे सामने हुआ है तुने शही दिमाग लगा है कि लावन्या को तेरे पास मैंने ही भी भेजाता है और कि डैपर का फोन तेरे पास है तो तुने जरूर उसका भी पता लगाई लिया हुए लेकिन इस सब के पीछे मेरा हाथ है ये तुझे क्या से पता चला चला चालाग से चालाग चोर भी जल्दवाजी में कोई नो कोई गलती कर बैठता है तूने भी वही कि मैंने कौन सी गलती की अभी तक समझ में नहीं तूने जो गलती की है वो इस वक्त तेरे हाथ में है घ्यान से देख कल मॉल में पैसे देते वक्त मैंने तेरा फोन एक्स्चेंज करवाया था और तूने उसी फोन से किडनापर को फोन किया है अभी तक तुने पूरी दुनिया को एक मुझरिम का खेल दिखाया है लेकिन आज के बाद मैं तुझे एक पुलीस वाले का खेल दिखाऊंगा हम किसी मैदान में नहीं हैं जो तुम मुझे अपना खेल दिखाएगा ये मेरा चक्र व्यू है किसी चक्र व्यू में फंस जाए वैसा अभी मन्यू नहीं हुँ मैं पुलीस अब हम लोग क्या करेंगे? सबसे पहले वो हॉस्पिटल ढूणना होगा जहां उस के डिनापर को लेके गए हैं चलो 108, में आई हेल्प यू? कल रात सिल्वा बीच रोड पर एक कार अक्सिडेंट हुआ था क्या आप बता सकती हैं कि जिनका अक्सिडेंट हुआ था उन्हें के साथ हॉस्पिटल में भरती किया? सीशोर हॉस्पिटल्स सब कुछ हमारे कंट्रोल में हैं सारे सेसी टीवी कैमरास बंद करवा दिये हैं पुलिस कवर भी हटा दिया है आप उसे ले जा सकते हैं कहां है वो? कहां हुस्पिटल्स सम्युक्ता को क्यों नहीं मारा तुने? जब आपने फोन किया था मैं उसे मार नहीं वाला था है वर नाइस जर्नी किसने कहा है मुझे मारने के लिए अच्छा आखरी ख्वाइश तुम्हारे मामा का बेटा विकरम अदित्य कितने पैसे दिये उसने? पांच करोड़ मैं दस करोड़ दूँगी मुझे छोड़ दो दस करोड़? अगर मन्जूर है तो अभी तुम्हारे बैंक में ट्रांसफर कर देती है तेरा करोड़ 36 लाग मुझे ये सारा पैसा चाहिए ठीक है अकाउंट नंबर दो कितना टैम लगेगा? तुम्हारा अकाउंट नंबर आड कर लिया है पैसे ट्रांसफर होने में एक घंडा लग जाएगा मेरे पास इतना वक्त नहीं है पैसा अभी ट्रांसफर करो तो फिर अपने अकाउंट से लॉग इन करके मुझे पैसे रिसीव करने की रिक्वेस्ट भीजो जैसे ही मैं एकसप करूँगी पैसे ट्रांसफर हो जाएगे मैंने तुम्हें रिक्वेस्ट भेज दिया एकसप कर लो मार दिया उसे समिक्ता की टेड़ बोडी को सिल्वर बीच रोड पर फेंक दो ओके साथ दूसरा टागेट उसी रोड के गीता बस टॉप पर इंजार कर रहा है फोटो मैसेज कर रहा हूं उसे मार कर टेड़ बोडी को कहीं तूर ठीकाने लगा देना ओके साथ पैसे आ गए मैं निकलती हूं मुझे पता था तुम कुछ ऐसा ही करो गए जड़ा नीचे देखो तूर पैसे हो गए हैं ट्रांसफर हाँ पर तुम्हारे अकाउंट से मेरे अकाउंट में मैंने तुम्हारे रिक्वेस्ट भेज़ दी है एकसेप कर लो हलो तो आप बताओ तुम्हे मेरी जान चाहिए या अपना पैसा अपना पैसा वापस लेना आता है मुझे आई विल बी बैक आदित्या मैं पिछले आधे घंटे से यहां खड़ी हूं मुझे लेने कोई भी नहीं आ रहा और मुझे मेरे पैसे कब मिलेंगे डबल एट डबलेट ब्लाक स्कॉड़र तुम्हे पिक अप करने आ रही है उसमें बैठ जाना डबलेट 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 झाल दोला मिर्ट तोला, नोला के दोलाएबदा ऐसे पाल! कि अ खंडवा ज अवां संहाँ हंवाई हंवाई अवाई आप चार इसका मतलब सम्युकता चार दिन से उसी फाम हाउस में है क्या सबूत है अपना फोन दो ये एक डाक रूम है मेरे अलावा किसी को भी नहीं पता कि ये कमरा कहा है अंदर कोई कितना भी चिलाए आवास बाहर तक नहीं आ सकती सम्युकता सांस नहीं ले पा रही है मतलब रूम का ऑक्सिजन सिरिंडर खत्म हो चुका है मेरे हिसाब से वो लगबग एक या दो घंटे तक और जिन्दा रहेगी तेरी महबूबा के पास ज्यादा वक्त नहीं है वो एक घंटे में मर जाएगी पितनी छोटी सी बात सुनकर सदमा लग गया क्या हाँ वो तो कुछ पुलिस का गेन दिखाने वाला था उसका क्या हुआ असली खेल तो अब शुरू हुआ है अब या तो तो खुद की बेगनाही साबित कर ले या फिर सम्युकता को बचा ले केवल एक घंटा है तेरे पास केवल एक घंटा बचा सकता तो बचा ले अपने प्यार को ये एक घंटा फैसला करेगा कि जी तेरी होगी हम या मेरी टाइम शुरू होता है अब हलो सम्युकता को बचाने के लिए हमें उस किर्णापर को पकड़ना होगा ये प्यार के लाइमें इटारी जारे पास हमे दोUCK सारी फार्मेंटिस पूरी कर दो कर दो झाल झाल क्या हुआ उसने बताया कि सम्युकता कहा है तुने कैसे सोच लिया कि मैं कोई सुराग छोड़ कर जाओंगा तेरी ये हालत देखकर मुझे एक स्कूल में पड़ी हुई कहानी याद आ गई बहुत समय पहले एक राज्य हुआ करता था राजा के दो वारिस थे राजकुमार और राजकुमारी राजा के मरने के बाद वो दोनों ही पूरा राज्य समालने वाले थे पर एक दिन राजकुमार ने सोचा कि क्यों ने वो पूरा राज्य ही हडप ले राजकुमारी को मार कर लेकिन राजकुमारी को एक सैनिक से प्यार हो जाता है जिसे वो राज का शासक बनाना चाहती है तो पता है उस राजकुमार ने क्या किया अपने एक जासूस से उसने राजकुमारी को आगवा करवा लिया और गुफा में चुपा कर रख दिया अब वो सैनिक हर जगा भटक क कर अपनी राजकुमारी को ढुणता बिर रहा है लेकिन बस राजकुमार को पता है कि वो कहा है और जानता है कि वो राजकुमार इस वक्त कहा है वो उसी गुफा के बाहर खड़ा है अब मैं तुस्से एक सवाल पूछूँगा अगर राजकुमार ने राजकुमारी को मार डाला तो फिर राज्य का नया राजा बनूगा मैं लेकिन अगर सैनेक ने राजकुमारी को बचा लिया तो नया राजा बनेगा वो यानी तू चला बता कौन बनेगा राजा बोल कौन बनेगा राजा हां तू या मैं राचा राचा मैं बनूंगा तू कैसे बनेगा तेरी राजकुमारी को तू मारने वाला हूं अच्छा राजकुमारी गुफा से भाग गई केवले एक घंटा है तेरे पास केवले एक घंटा बचा सकता तो बचा ले अपने प्यार को क्या हुआ होस्पिटल में इस्तमाल होने वाला ऑक्सीजन सिलिंडर फार्म हाउस में क्यों रखा गया था मतलब वहां कोई ऐसा कमरा है जिसमें ऑक्सीजन नहीं है नो चांस हमने सभी रूमस अच्छे से चेक किये थे फार्म हाउस के हर कमरे के दरवाजे पर एक इंग्लिश फिश लेटर था क्या मतलब है उनका अर्विंद उसके नाम में आउंट अक्षर है और फार्म हाउस में आउथ वैपले भी हर एक अकमरे के ऊपर लगाया गया लेकिन एनक्षर का मरा वहां नहीं था, मतलब हमें जाकर वही कमरा ढूलना होगा, येस, सिर्फ 20 मिनिट अचे, A, I, H, R, A, D, क्या दी ख्रयों तुम? यही एंट हम ढून रहेते हैं मेरा सारा प्लान पिकार दिया, या, वैश्नवी, मैं सम्युक्ता को लेकर कमिशनर के पास जा रहा हूँ, तुम मीडिया को लेकर वहाँ पहुँचो, ओके, विक्रमा दित्या, क्या एरो, अपने प्यार को बचाने के चक्कर में, हॉस्पिटल में पड़ी, अपनी माँ को बोल गया, जानना नहीं चाहेगा कि, तेरी माँ, जिंदा भी है, या, किसी ने उसे मार दिया, विक्रमा दित्या, तुम्हें मुझसे मतलब है ना, आंटी को कुछ नहीं होना चाहिए, अगर चाहती हो कि उन्हें कुछ ना हो, तो विजय को लेकर, हमारी सीमेंट फैक्टरी पर आजाओ, चलो, विजय, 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 हांगे कुल बिटा, विजय, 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 विजय विजय, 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 मॉ दीजे मैं आ गया आप इन्हें कहा था ना कि आप इसके साथ रहेंगी इसे बचाएंगी तो बचाईए इसे बचाईए मेरा सपना था कि एस ग्रूप्स अफ इंडस्ट्रीज को मैं आदिति ग्रूप अफ इंडस्ट्रीज में बदल दूँ और जो भी मेरे इस सपने के बीच में आएगा उसका यही हश्र होगा तुने इसको बचाने के लिए कितनी मेहनत की नहीं अब मैं इसे तेरी ही आँखों के सामने मारूँगा चल अब बता कौन जीता? तू जीता? या मैं? हमारी हार और जीत तो इंसान के दो कदमों की तरह होती है बस एक ही पल में हार जीत में बदल सकती है मानना पड़ेगा तुझे अभी भी लगता है कि जीत तेरी हो? तुझे लग सकता है कि तु मेरे सामने इसे मारेगा, तो मुझे क्यों नहीं लग सकता कि जीत मेरी होगी? लगता है तुझे गन का मतलब नहीं पता. अगर ये चल गई तो भेजा उड़ा देती है. मतलब तेरी गन में बुलेट्स नहीं है. बिना बुलेट्स की गन से भेजा उड़ाएगा कैसे है? बुलेट्स कैसे नहीं है. मैंने खुद लोड़ की थी. ये देख, ये रही बुलेट्स. पुलीस के साथ खेल खेलने के लिए दिमाग बुलेट्स से भी ज्यादा तेज होना चाहिए. जुलेट्न जtv क्रीजि जळाएगा की इच बुलेट्स नहीं है. लाँ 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 1... Pijay! Pijay! 1... 1. कर दो सकतिता कि इपांद। करता दो करता है ए्वार रङद संसे हैं करका दो कर दो करेंगा, ऑट रपारिफा एंगा एंगा कर दो कि लिए घट करेंगा की ठंग और रचैंगा दो एंगा आछीरू, योटे अाल करेंगा टारों। कर दो लेडिस एंड जेंटलमेन आज से हमारी S ग्रूप आफ कमपनीज की नई चेयरमेन है मिस सम्युकता लेडिस साल पहले मैंने इस कमपनी का नाम इसके नाम पर रखा था और आज ये पूरा बिजनस ही सम्युकता के नाम पर ट्रास्फर करता हूँ मैडम आप भी साइन कर दीजिए सम्युकता कितने खुझ लग रही है यही साही टाइम है उसे जाकर कह दे अपने दिल की बात वो कॉफी शाउप में काम करने वाली सम्युकता नहीं है माँ सम्युकता ग्रूप अफ इंडस्ट्रीज की M.D. है लेकिन तू थो उसे पहले से ही प्यार करता है ना बिटा इंसान का दिल लालची होता है हर चीज पाने की इच्छा रखता है पर हर इंसान की किस्मत में जो लिखा होता है उसे वही मिलता है मा कभी-कभी दोस्ती प्यार में बदल जाती है पर मेरा प्यार हमेशा दोस्ती तक ही सीमित रहेगा चलो चलते हैं बेड़ों आप यह अपना सरनेम लिखना तो भूली गई गई विजय यह यहां सरनेम लिखने को कह रहे है मैं अपना सरनेम लिखूया अपने नाम के साथ तुम्हारा सरनेम लिखने विखने मैं लिए। अपना सरनेम लिखने विखने लिखने प्यारा महारा महारा जब यखने मेश्थ प्यश्पचरन भूपचरन झाल